देश की शिक्षा विवस्था का पूरा ढाचा कई सम्मेधानिक सिधान्तों और मूल्यों का उलंगन कर या फिर उनकी ब्रामक व्याक्ष्या करके ही तयार हुआ है या यूँ कहें कि समूची शिक्षा विवस्था 85 फीस्दी से ज्यादा आबादी के सरोकारों और सपनों के मताबिक कभी बनाई ही नहीं गई इसलिए आर्थे कमजोर वर के बच्चे कक्षा एक में दाखिला तो लेते हैं पर उनमें से बमुश्किल 10 फीस्दी ही बारवी कक्षा पार करते हैं बाकी को उसके पहले ही शिक्षा से बेदखल कर दिया जाता है यानि 90 फीस्दी को आज तक उच्च शिक्षा में जाने का मौका ही नहीं मिलता सप्रंग सरकार ने 2009 में शिक्षा का अधिकार अर्थात 8 यी अधिनियम पारत किया मगर हकीकत वास्तविक्ता से कोसो दूर है गत 12 वर्षों के दुरान शिक्षा अधिकार के नाम पर बने इस अधिनियम का जम कर चीर हरन हुआ है कहीं कागजातों में फर्जी वाड़ा तो कहीं जूट का सहारा जिनकी हक के लिए यह कानून बनाए गए वह हाशिये पर ही पड़े रहे और सेंधमार फाइदा उठाते रहे एक नहीं सेक्डों मामडे चानबीन में सामने आए हैं इसे देश्व्यापी शिक्षा घोटाला कहने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए अकेली नाकपुर की बात करें तो आठी ई प्रवेश प्रक्रिया हमेशा विविदकार्णों से विवादों में रही नामचीन स्कूलों में फर्जी दस्तावेश के आधार पर बालकों को प्रवेश दिये जाने की लंबी फहरिस्त रही है किसी के आवेदन में दिये गए पते के नुसार घर और स्कूल के बीच अंतर काफी कम है तो कुछ आवेदनों में किराया पत्र की गड़ बड़ी सामने आई किसी के रहिवासी सबूत के तौर पर प्रस्तुत ग्यास पास्बुक ठीक है लेकिन वह ट्रांसपर कराई जा चुकी है साफ है कि आटीई में सब कुछ पारदर्शी नहीं यह जाज के बाद ही सामने आ सकेगा लेकिन फिलाल ऐसी सीटों पर वाजब और जरुरतमन बच्चों का प्रवेश तो निश्चित नहीं हो सका सुप्रीम कोट के 1992 के मोहीनी जैन और 1993 के उन्नी कृष्णन के फैसलों के कारण कक्षा आच तक की शिक्षा को मौलिक अधिकार का दर्जा मिल चुका था इसको लागू करने के बजाए 2002 में च्यासिवा संविधान संशोदन अधिनियम पारित किया गया जिसके दुश्पर नाम हुए कि 6 वर्ष से कम उम्रे के 17 करोर बच्चों का पोशन सेहत, सुरक्षा और पूर्व प्रात्मिक शिक्षा का मौलिक अधिकार चिन गया राजी को यह चूट मिल गए कि वो 6 से 14 आयू समू के बच्चों को शिक्षा का अधिकार अपनी मनमर्जी से दे मूल अनुछेत 45 वे संब्धान बनने के 10 साल के भीतर मुफ्त और अनिवारे शिक्षा देरी का निर्देश था लेकिन संशोदित अधिनियम के मताबिक ऐसी कोई समय सीमा तै नहीं की गई इसलिए यह हक देश के लगभगा आदे बच्चों को आज तक नहीं मिला है दरसल जब अंग्रेज शासक भारत आये तो वे यहां की पूरी व्यवस्था बदलने लगे गाउं के स्कूलों में भी उन्होंने अपने नियम जड़ दिये एक तो अंग्रेजी सोच वाले स्कूल गाउं में नहीं थे और जो थे उन्हें अमाने कर दिया गया जो स्कूल यूरोपिय सोच पर आधारित थे वे आम लोगों के लिए बहुत महंगे थे आटीई को अपने देश बाद का दूस्टा चरण कहना अनूचितना होगा पहले तो याधिनियम सब स्कूलों को एक ही माप से तौलता है और दूसरे इसका शिक्षा से लेना देना नहीं नजर आता कहने को आटीई शिक्षा का दिकार है लेकिन आखिर यह कौन सा दिकार है जो जबरन लागू किया जा रहा है और जिसमें अभी भावकों के पास कोई विकल्प ही नहीं आटीई के बच्चों को शिक्षा थोपने की जगह उनके प्रतिभा के विकास के लिए अलग-अलग प्रयोग करने चाहिए सरकार का काम नीजी शिक्षा को प्रोच साहन देने और शिक्षा कस्तर बढ़ाने का होना चाहिए ऐसा लगता है कि शिक्षा के नाम पर चलाया जा रहा शिक्षा धिकार अधीनियम इसके विपरित है एक रिपोर्ट के नुसार अभी तक देश के केवल 56 फीसदी सरकारी स्कूलों में ही बजली की विवस्ता हो सकी इसी प्रकार से 57 प्रतिशत से भी कम स्कूलों में खेल कूट का मैदान है रिपोर्ट में बताया गया है कि आज भी देश में एक लाग से ज्यादा सरकारी स्कूल एकल शिक्षकों के वरों से चल रहे हैं इधर 2014-15 के बाद से शिक्षा के बजट में भी कमी देखने को मिली है 2014-15 में शिक्षा के लिए आवंटिद बजट भारत सरकार के कुल बजट का 4.14 फीस दी था जो 2019-20 में 3.4 फीस दी हो गया इसमें कोई दो राय नहीं कि साल 2010 में शिक्षा का धिकार कानून के लागू होने के बाद पहली बार केंदरों और सरकारों की कानूनी जवाब दे ही बनी कि वो सभी बच्चों के लिए निशुलक और अनिवारे शिक्षा की व्यवस्था करें लेकिन इसी के साथ ही इस कानून की सबसे बड़ी सीमा ये रही कि इन में सारुजनेक और नीजी स्कूलों के अंतर विरोध से कोई छेड़ चाड़ नहीं की आटी ई निनक केवल शिक्षा के दोहरी व्यवस्था को बनाए रखा बलकि इसे मजबूत बनाने में भी मददकार साबित हुई इसने जरकारी स्कूलों को मजबूरी की शाला में बदलने में कोई कसर नहीं छोड़ा जो लोक सक्षम है उनकी दोड़ पहले से ही प्राइविट स्कूलों की तरफ है अब नीजी स्कूलों में 25 प्रतिशत कोटा लागू होने के बाद गरीब और वंचित समुदाए भी इस भगदर में शामिल हो गए है प्रिशतीन देशकों के दुरान दुनिया बहुत तेजी से बतली भी है और इसी के साथ ही देश दुनिया की शिक्षा प्रणाली बरती जरूरतों और मांगो के नुसार कई बदलावों से गुजरी है दुर्भागे से भारत में एक बार फिर से कुछ समुदाए और वर्गी इन बदलावों का फाइदा उठा पराए हैं देश के एक बड़ी चन संख्या की यहां तक पहुँच नहीं हो पाई है विभाजन बहुत गहरा है इस नए विभाजन के दो छोर हैं जहां एक तरफ कुछनिंदा, कुली और समरांद प्राइवेट स्कूल नवोर्दे के इंद्रे बिद्याले हैं तो दूसरी तरफ सरकारी और गली महलों में चलने वाले छोटे और मध्यमस्तर प्राइवेट स्कूल प्रात्मिक शिक्षा में लगबग शत्प्रतिशत नामांकन के करीब पहुचने के बाद आटी ई को सभी बच्चों के लिए प्रात्मिक शिक्षा के लिए अफसर का कानून की भूमिका में आगे बढ़ते हुए सबी बच्चों के लिए गुर्वता पूर्ण और समान शिक्षा के लक्ष की ओर आगे बढ़ना होगा शिक्षा का अधिकार कानून के क्रियान वेन की निगरानी के लिए जिम्यदार एजिंसी राश्यबाल अधिकार आयो की भूनी का और स्पष्टवा मजबूत बनाने की जरूरत है प्रभावी निगरानी के लिए व्यवहारिक रूप से यह जरूरी है कि कम से कम हर जिले में आयोग का अपना धाचा हो जो आटीई के शिकायत निवरन धाचे की तरह काम करे यह काम राजबाल आयोग के माधिमों से भी किया जा सकता है स्कूलों की समदाइक निगरानी और सयोगी तरफ ध्यान देने की जरूरत है लेकिन इन सबसे अधिक जरूरी स्कूली शिक्षा को लेकर नीती निर्माताओं के नजरिये में बदलाव की है जो सबसे चेडी खीर है 1964 में गठेत कोठारी आयोग द्वारा समान स्कूल व्यवस्था की वकालत की गए आयोग का माना था कि एक राष्ट के तौर पर हमें ऐसी राष्ट्री व्यवस्था लागू करनी चाहिए जिसके बिनापर समाज सभी वर्ग और समुदायों के बच्चे एक साथ समान शुक्षा हासिल कर सके आयोग ने ये भी माना था कि समान स्कूल व्यवस्था के सहारे ही दोहरी शुक्षा व्यवस्था को खत्म किया जा सकता है अगर इसमान स्कूल विवस्था को अपनी मन्जल मानने को तयार हो तो शिक्षा अधिकार कानून इस दिशा में महत्वकून पड़ाव साबित हो सकता है बहराल मुद्दा गंभीर है अधिकारों के विज़ा इस्तमाल को रोकने के लिए उठ खड़ा होने की जिम्मदारी भी हमारी ही है सेंद लगाने वालों की पॉल खोले सूचना का अधिकार जैसा हतियार हमारे पास है फिर मिलेंगे एक और जो अलंग मुद्दे के साथ तब तक के लिए बने रहे है हमारे साथ सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुँची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची